Breaking News, Breaking News, Breaking News यह Breaking News पाकिस्तान से आ रही है पाकिस्तानी सरकार अपनी ध़ै हुई एकॉनोमी और अपने देश की जनता के हालत को दुनिया के सामने दिखाने में इतनी सर्मा रही है कि उसने पाकिस्तानी चैनलों पर ईद के विशेश कारेकरमों के परसारण पर रोक लगा दीगी है इस खबर की बारे में आपको पूरी डीटेल में बताएंगे और इससे जुड़ी हुई उनकी दलील को सुनकर आपकी हसी घुडूके की नहीं तो इससे पहले आपको बता दे आपने अभी तक जुड़ी नुज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जुड़ी नुज को सब्सक्राइब कर लिजे और इसके पास में बने औल नोटिफिकेशन बेल को दबाजिए ताकि इसी तरह की सारी खबरे हम आपको बताते रहते हैं तो चलिए बात कर लेते हैं इस खबर की पूरी डिटेल पाकिस्तानी मीडिया नियामक प्रादिकर ने मीडिया संस्थानों से ये कहा है कि वे इद उल अजहा पर पहले से रिकॉड के कारक्रमों या विसीस कारक्रमों को लाइव प्रसारीत न करें क्योंकि उसके पीछे उनकी ये दलिल है कि इसे नौकेवल हमारे रास्र बलकि कस्मीरी भाईयों की भावनाव को भी ठेस पहुँच सकती है ये अब क्या बात हो गई नियामक प्राधिकरन ने सनिवार को जारी एक अधी सुचना में कहा था कि कस्मीर के साथ एक जूटता जताने के लिए इद उल अजहा को धार्मिक पर्व के रूप में साधगी से मनाया जाएगा अब उनके पास पैसा ही नहीं बचेगा तो साधी से न मनेंगे तो और कैसे मनेंगे इसलिए यह अनुरोध किया जाता है कि कोई विशेश काडिकरम यानि कि पहले से रिकॉर्ड किये गए या पहले से नियोजित किये गए लाइफ को न दिखाने को कहा है इस खबर को आपको दुबारा बता दे रहा है कि इद के जश्न के रूप में प्रसारित होने के कारण इससे नौकेवल हमारे रास्त्र यानि कि पाकिस्तान बलकि कस्मीरी भाईयों की भावनाव को भी ठेस पहुंच सकती है पाकिस्तानी समाचार पत्र पाकिस्तान टूड़े के मुताविक आपको बता दे कि अधी सुचना में ये कहा गया है कि पाकिस्तान के सुतंतता दिवस 14 अगस्त को पहादुर कस्मीरीों के साथ एक जुटता जताते हुए मनाया जाएगा नियामक प्रादिकरन ने ये भी कहा है कि भारत के सुतंतता दिवस यानि के 15 अगस्त को एक काला दिवस के रुप में बनाएंगे पाकिस्तानी राष्ट्रध्वज उस समय जुका रहेगा अब ये उन्होंने कहा है ये तो बहुत ज्यादा गलत बात हो गई इसके लिए तो उनको खीच कर देना चाहिए अधी सुचना में टीवी चैनलों को उस दिन अपने लोगो ब्लैक एंड वाइट करने की सला दिगे इलेक्ट्रोनिक मीडिया नियामक ने आठ अगस्त को समाचार चैनलों को किसी भी प्रकार की टिपणियों या बिसलेशन के लिए अपने स्टॉक्सों में किसी भी भारतिय सेलिब्रिटी राजनेता पत्रकार या बिसलेशकों का आमंतरित नहीं करने का निर्देश दिया था यह कदम भारत सरकार द्वारा 5 अगस्त को अपने संविधान के अनुचे 370 के तह जम्मू और कस्मीर को प्रदत विसेश दरजे को समाप्त करने के गोशना के बाद आया है सरकार ने राज्य को दो के अंदर सफित परदेशों में बदल दिया है जिससे जम्मू और कस्मीर में विधान सभा होगी लेकिन लद्दाक में विधान सभा नहीं होगी पाकिस्तान की इस हसी न रुकने वाली दलील के बारे में आप क्या कहेंगे आप अपने कमेंट बॉक्स में अपनी राए को लिखें और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा सेयर करें धन्यवाद